एक बार की बात है, एक बहेलिया जंगल में शिकार के लिए गया। कुछ दूरी पर उसे एक सुअर दिखाई दिया। बहेलिए ने न आगा सोचा, न पीछा, झट सुअर पर तीर छोड़ दिया। तीर सुअर के मर्मस्थल पर लगा और वो बुरी तरह घायल हो गया। पर उसने सोचा कि अब मौत से तो मैं घिर ही गया हूँ, तो भला भागने से क्या फायदा। लिहाजा बुरी तरह चिंघाड़ता हुआ वो जंगली सुअर बहेलिए पर झपटा। बहेलिए ने उस जंगली सुअर पर तीर चलाने से पहले ये तो सोचा ही नहीं था कि अगर वो पलटकर वार करेगा तो मैं अपनी रक्षा कैसे करूंगा। लिहाजा जंगली सुअर ने हमला किया तो वो बुरी तरह घबरा गया। कुद और घायल सुअर ने उसकी छाती फाड़ डाली और फिर थोड़ी ही देर में दोनों का ही प्राणांत हो गया। कुछ देर बाद एक सियार उधर से निकला। उसने बहेलिए और सुअर दोनों को मरा हुआ देखा तो उसकी खुशी का कोई अंत न रहा। बहेलिया और सुअर दोनों के शरीर काफी पुष्ट थे, उनसे ढेर सारा मांस मिल सकता था। तभी सियार की नज़र उस बहेलिए के धनुष पर पड़ी। बहेलिए और जंगली सुअर के बीच में वह धनुष पड़ा था। उसकी समझ में नहीं आया कि भला ये कौन सा जीव है। उसने मनुष्य देखे थे, पशु पक्षी देखे थे, पर ऐसा विचित्र जीव तो कभी नहीं देखा था। उसने सोचा, मैंने मनुष्य और पशु पक्षियों का मांस तो खाया है, पर यह जो इन दोनों के बीच में पड़ा हुआ है, मैंने तो कभी इसके मांस का स्वाद ही नहीं चखा। तो चलो पहले इसी से शुरुआत करता हूँ। सियार भूल गया कि अगर कभी कोई नई चीज़ दिखाई दे तो पहले उसे अच्छी तरह देखभाल लेना चाहिए, तब उसे हाथ लगाना चाहिए। पर वह तो था उतावला। उसने पूरा जोर लगाकर धनुष की तांत को काटा तो उस धनुष की मुड़ी हुई कमानी एकाएक सीधी होकर बड़ी तेजी से ऊपर उछली। वो सीधे सियार के सिर पर जा लगी। उसके तेज आघात के कारण उसी समय उसके प्राण निकल गए। अगर सियार ने थोड़ा धीरज से काम लिया होता और सोच विचार कर काम करता तो बेचारा इस तरह बेमौत न मरता।